हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की, वो आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, तो चलिए उनके थॉट्स को देखती हूँ, उनके एनर्जी को देखती हूँ कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं और आज सुबह सुबह वो क्या महसूस कर रहे थे आपके लिए। एंजल्स प्लीज गाइड करे, डिवाइन गाइड करे, ऑल आर्क दिव्य शक्ति गाइड करे, राधा रानी गाइड करे। क्या महसूस कर रहे थे सुबह सुबह? The hangman, oh four of wands, wow nice. काफी गहरी सोच में थे, पैशनेट भी फील कर रहे थे, एक्शन लेना चाह रहे थे, लेकिन हो सकता है इस वक्त बहुत दुखी हैं और आपको वेट भी करा रहे हो, ठीक है। द एम्परर, देखिए पैशनेट फील कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे किसी के पार्टनर में ईगो भी दिखाई दे रहा है और यहाँ पे आप दोनों के बीच में जो इशू आ रही है, अगर आप दोनों की रीयूनियन नहीं हो पा रही है, आप दोनों की मैरिज नहीं हो पा रही है, तो यहाँ पे आप दोनों के बीच में जो, जो कोई भी आ रहे हैं कमिटमेंट से रिलेटेड, या फिर आप लोग मैरिड भी हो सकते हो, या रीयूनियन से रिलेटेड, तो आपके बीच में रीयूनियन क्यों नहीं हो पा रही है डियर? यहाँ पे मैरिज और कमिटमेंट से रिलेटेड आपके पार्टनर डिसीजन अगर नहीं ले पा रहे हैं तो यहाँ पे उनके फादर या फादर फिगर है या फैमिली इशू है, ठीक है। तो देखिए डियर, हो सकता है आपके पार्टनर और आप में हो सकता है कि रिलीजन इशू हो, कास्ट इशू हो, एज गैप हो, या फिर कोई आप या आपके पार्टनर कोई रिच फैमिली से बिलोंग करते हो, ये भी एक एनर्जी आ रही है। लेकिन जो भी इनके लाइफ में अगर फादर फिगर हैं या फादर हैं, बहुत ही ईगोइस्टिक हैं और वो अपनी बात मनवाना चाहते हैं, वो जिद पर हैं, ठीक है। और इस वजह से आपके पार्टनर काफी गहरी सोच में हैं और ये कहना चाहते हैं आपसे कि वो आपसे रीयूनियन चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके लिए लॉयल है, लेकिन उन्हें मत समझिए कि वो आपके साथ गलत कर रहे हैं या धोखा दे रहे हैं या चीट कर रहे हैं या किसी तरह आपके साथ उन्होंने धोखा और चीट किया है। तो मैरिज से रिलेटेड हो सकता है कि आपके पार्टनर के लाइफ में या उनके फादर या उनकी फैमिली प्रेशर दे रही है, ठीक है, मैरिज से रिलेटेड, लेकिन ये पर्सन आपके बारे में सोच रहे थे, क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी, थोड़ा सा ये कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, सोच रहे हैं, गहरी सोच में है, लेकिन ये कह रहे हैं कि तुम्हें थोड़ा वेट करना होगा क्योंकि ये आपके लिए लॉयल है, ये अपने फादर से हो सकता है बात कर रहे हैं, फैमिली से बात कर रहे हैं, लेकिन ये आपके तरफ एक्शन लेना चाहते हैं, ये सुबह सुबह की एनर्जी। लेकिन कहीं ना कहीं डियर इनको लग रहा है कि अगर ये आपको खो देंगे, खो देंगे तो इनके लाइफ में बहुत सारे लॉसेस होंगे, ठीक है। उनको पता है कि आप उनके लिए क्या मायने रखते हो और उनके लिए आप क्या हो।
लेकिन इनकी फैमिली नहीं मान रही है डियर, ठीक है। इनकी फैमिली इनको मैरिज से रिलेटेड बात कर रहे हैं, लेकिन ये पर्सन आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचे, अगर ये आपको ऑफर नहीं करेंगे, अगर ये आपसे मैरिज नहीं करेंगे, अगर आपसे ये मुलाकात नहीं करेंगे, खुलकर इजहार नहीं कर पाएंगे, तो शायद अगर ये आपको खो दो, खो देंगे तो इनके लाइफ में बहुत सारे लॉसेस हो सकते हैं डियर, ठीक है। साइन बता देती हूँ डियर, यहाँ पे है फायर साइन है, ठीक है, फायर साइन भी है, और यहाँ पे अर्थ साइन भी है, यहाँ पे वाटर साइन भी है, यहाँ पे एयर साइन भी है, यानी कि Libra, Aquarius, Gemini, Taurus, Capricorn, Virgo, Cancer, Pisces, Scorpio, Sagittarius, Aries and Leo, सारे साइन है व्यूअर्स यहाँ, ठीक है। तो देखिए डियर, आपके पार्टनर के मन में जो भी है आपके लिए ट्रू लव है, एक एहसास है, पैशनेट है आपके लिए, लॉयल है आपके लिए। लेकिन हो सकता है कि इस वक्त आपके पार्टनर अपनी पावर में आने की कोशिश कर रहे हैं और वो आपसे कहना चाहते हैं कि आप उन्हें गलत ना समझें, आपको उन्होंने धोखा नहीं दिया है, इनकी मजबूरी है, कभी फैमिली की बात माननी पड़ रही है, कभी फादर की बात मान रही, माननी पड़ रही है, कभी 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 इनको ऐसा भी लग रहा है कि आपसे कैसे कहूं कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं, लेकिन फिर भी कह रहे हैं कि इनके लाइफ में फैमिली इशू है, कमिटमेंट मैरिज से रिलेटेड, और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर की मैरिज हो रही है या फिक्स हो चुकी है, जहां आपके पार्टनर खुश दिखाई नहीं दे रहे हैं, उनको लग रहा है कि अगर इनकी मैरिज कहीं हो जाएगी तो बहुत सारे लॉसेस हो सकते हैं और आपके खोने से भी बहुत सारे लॉसेस हो सकते हैं। तो यहाँ आपके पार्टनर के ऊपर मैरिज का भी दबाव पड़ रहा है, फैमिली का बहुत प्रेशर पड़ रहा है कि वो शादी कर लें, मैरिज कर लें, कमिटमेंट कर लें किसी और से। लेकिन the हैंडमैन की एनर्जी ये कह रहा है कि ये डिले कर रहे हैं क्योंकि ये इस वक्त आपके बारे में सोच रहे हैं और ये आगे जाकर डिसीजन लेने वाले हैं। इस वक्त इनके मन में है डियर आपसे रीयूनियन करना और आपके तरफ बढ़ना और आपसे दिल की बात शेयर करना, लेकिन कमिटमेंट मैरिज से रिलेटेड ये आपको वेट करा सकते हैं। लेकिन अभी इस वक्त इनको थर्ड पार्टी से भी पेन मिल रहा है, चाहे वो फैमिली हो, पेरेंट्स हो या कोई और हो, आपके पार्टनर को इस वक्त पेन महसूस हो रहा है डियर। लेकिन आपको ये कह रहे हैं कि आप उनका, उनका वेट करें, वो आपके लिए पैशनेट हैं और वो आपकी तरफ एक्शन भी लेंगे और वो आपकी तरफ बढ़ेंगे भी, लेकिन आपको खोना नहीं चाहते, इसलिए कि उनको एहसास है कि आपने बहुत कॉम्प्रोमाइज किया है इस रिश्ते को लेकर, आपने उन्हें बहुत सपोर्ट किया है और कहीं ना कहीं ये लॉसेस से भी गुजरे हैं डियर, तो आप फाइनेंशियली भी इन्हें बहुत आपने सपोर्ट किया है, तो आपको खोना नहीं चाहते हैं और ये पर्सन आपकी तरफ ही एक्शन लेना चाहते हैं। लेकिन ये इनको ऐसा लग रहा है कि जिस तरह ये लॉसेस से गुजर रहे हैं, अगर आप उनके लाइफ से चले गए तो बहुत पेनफुल सिचुएशन आ सकती है और बहुत चीज ये खो सकते हैं, बहुत सारे लॉसेस से गुजर सकते हैं। इवन कि अभी भी आपके पार्टनर बहुत सारे लॉसेस से गुजर रहे हैं, ये उन्हें अनुभव हो चला है कि आपके बगैर कुछ भी नहीं। लेकिन इनकी फैमिली प्रेशर हो सकता है इनके पूर्वज हो ठीक है। इनके यहाँ कुछ ऐसे, देखिए कुछ मुझे लग रहा है कि आपके फैमिली पार्टनर की फैमिली ट्रेडिशनल हो सकते हैं, ट्रेडिशनल वे में मैरिज करना चाहते हैं। हो सकता है इनके पूर्वज कुछ ऐसे मतलब इनको कह कर गए हैं कि हमारे खानदान में ऐसा नहीं होता है, तो ये पूर्वजों की सुनते हैं। यहाँ पे एंसेस्टर हीलिंग भी, एंसेस्टर ब्लेसिंग भी है, ठीक है, एंसेस्टर उनके साथ है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ तो ऑब्स्टिकल आ रहे हैं डियर, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कोई बड़े बुजुर्ग भी हैं और इनकी फैमिली मेंबर्स हैं, अच्छी फैमिली से बैकग्राउंड कर, फैमिली बैकग्राउंड इनकी है, लेकिन यहाँ रिच फैमिली भी है और इनके खानदान में पूर्वजों ने कहा था कि हमारे खानदान में ऐसा नहीं चलता है, तो ये आपके पार्टनर के फैमिली चाहती है कि उनकी ट्रेडिशनल मैरिज हो और अलग हो, आपसे ना हो। और इस वजह से आपके पार्टनर की एनर्जी ऐसी है कि द हैंडमैन की एनर्जी है, कुछ सोच समझ नहीं पा रहे हैं और ये डिले भी करते हुए नजर आ रहे, लेकिन फिर भी ये आपकी तरफ बढ़ेंगे क्योंकि आपने बहुत कुछ दिया है, बहुत कॉम्प्रोमाइज किया है और आपका इन्होंने दिल तोड़ा है और ये नहीं चाहते हैं कि वो आपका दिल तोड़े, आपको हर्ट करे, आपको परेशान करे, आपके लाइफ में परेशानियां क्रिएट करे। इसलिए आपके पर्सन कहना चाहते हैं कि आपके लिए ही बने हैं और आपसे ही मैरिज करेंगे, वो आपसे ही कमिटमेंट करेंगे, लेकिन इस वक्त उनके मन में है आपके तरफ बढ़ना और रीयूनियन चाह रहे हैं आपके पार्टनर। लेकिन सुबह सुबह आपके पार्टनर की एनर्जी बहुत अच्छी भी दिखाई नहीं दे रही है, बहुत दुखी है, बहुत ब्लॉकेज है, बहुत परेशानी है, लेकिन हो सकता है इस वक्त तब भी अब जिंदगी को जी रहे हैं, लेकिन आप उनके लाइफ से चले जाओगे तो शायद इस, इनकी जिंदगी पूरी तरह वीरान हो जाएगी। लेकिन ये कहना चाहते हैं कि वो आपका दिल नहीं तोड़ रहे हैं और ना ही आपको हर्ट करना चाहते हैं। वो आपसे प्यार करते हैं, आप उनकी ट्रू लव हो और वो आपके लिए पैशनेट फील कर रहे हैं। तो आज सुबह सुबह की एनर्जी है डियर कि ये पर्सन आपके लिए आपको प्रपोज करना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं। द डेविल की एनर्जी, डेविल की एनर्जी ये भी बता रहा है डियर कि कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर गुस्से में भी हैं, पेरेंट्स को और फादर से बहुत ज्यादा गुस्से में है और आपके लिए पैशनेट फील कर रहे हैं, अट्रैक्शन फील कर रहे हैं और ये न्यू बिगिनिंग चाह रहे हैं आपके तरफ। आपका दिल तोड़ना नहीं चाहते हैं, आपसे दिल की बात शेयर करना चाहते हैं। इनकी फैमिली, इनके पेरेंट्स नहीं चाहते हैं कि आप दोनों एक हो, लेकिन वो कह रहे हैं कि ये आपने बहुत कॉम्प्रोमाइज किया, बहुत वेट किया है, इन्होंने भी वेट किया है और आपको इन्होंने वेट कराया है। तो ये कहना चाहते हैं मैं मजबूर हूं, लेकिन मैं तुम्हारा दिल नहीं तोड़ना चाहता हूं, मैं तुम्हारे तरफ ही बढ़ना चाहता हूं, तुम्हें ऑफर करना चाहता हूं। कहने का मतलब वो आपको नहीं खोना चाहते। इवन कि आपने लॉसेस के समय इन्हें आपने सपोर्ट किया है फाइनेंशियली भी, ठीक है, इन्हें मोटिवेट भी किया है, तो आप उनके ट्विन सोल हो, आप लोग का पास्ट लाइफ कनेक्शन है, उनको एहसास है, लेकिन ये पर्सन आपके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं। तो देखिए डियर, आज फैमिली प्रेशर, फादर फिगर का प्रेशर आपके पार्टनर के ऊपर है, लेकिन फिर भी ये आपके लिए पैशनेट है, और आपकी तरफ़ बढ़ना चाहते हैं, लेकिन ये आपका दिल नहीं तोड़ना चाहते हैं। इनका दिल सब लोग मिलकर तोड़ रहे हैं, चाहे वो फैमिली हो, फादर हो, कोई और भी हो। द डेविल जो भी कार्मिक हो, इनको इनका कोई हट करने की कोशिश कर रहा है, प्रेशर दे रहा है डियर मैरिज से रिलेटेड, और आपके पार्टनर आपसे चाहते हैं रीयूनियन। तो आज सुबह सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की है। कौन सी एनर्जी आपसे मैच हो रही है डियर? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much and God bless you.